दोस्तों कैसे हो मैं हूं हरीस और आप देखरे फैट स्वारल्ड हिंदी दोस्तों क्या आपको पता है डाइनोसर का अंत कैसे और कॉब हाता अगर आपको नहीं पता है डाइनोसर का अंत कैसे और कॉब हाता मैं आपको ये वीडियो में बताऊंगा क्या आप ये वीडियो का म मज़ा लेते हैं दोस्तों आज की विडियो तढ़ा लॉंबके और मज़दर होना वेला है आप ये विडिव का पूरा मज़ा लेना चाहते हैं तो ये विडियो को पूरा देखिए अगर थोडा-थोडा जने चाहते हैं फोन इनके बहुत सारे प्रजातियां धर्तिव और मेहजुद थे। इनमें से कुछ साकारी थे और कुछ मांकसारी। कुछ डाइनसर बहुती सांद सभाब के थे और कुछ डाइनसर बहुत खतरनाक और हिंसत थे। लेकिन ये 14 करण साल पहले की सबसे सपल जीव थे। लेकिन एसा क्या हुआ? आखिरी डाइनसर का प्रजाति कहां विलप्त हो गए? और एसा कौन सा घटन थी जो डाइनसर का ना काम और निशन मिटा दिया। इससे जनने के लिए हमें समय में बहुत पीछे जाना होगा। आज से करीब 6 क्रोड पच्चास लाग साल पीछे जाना होगा। और डाइनसर के उस अंतिम दिन को करीब से देखना होगा। तो आई ये चलते हैं 65 मिलियन साल यानि कि 6,050 लाग साल पीछे आज से करीब 6,6 क्रोड साल पहले धर्ती का मौसम काफी सुहाना था। जारो और सुरज की रोसनी दिखरी होई थी। बड़े बड़े पेड़ों से ठकरा थी है ये समंदर की धंडी हावाय और सिर्फ यहां डाइनसर की खुनकार आबाज सुनाई दे रही थी। डाइनसर की अलाबा और भी एक फ्राजा दी था जो आकार में बहुत ही चोटा था और वो आज की चुहे जैसा देखता था। असल माइनों में ये हमारे प्राचिन पुर्वस थे और आगे जाने के हम इनसे विक्सित होने वाले थे। और ये थे मामाल्स दोस्तों इनसे हम मारा जन हुआ था कैसे और कॉब होता मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा अगर आप चाहते हैं कि हम इस वीडियो को जल्दी के जल्दी आपके पास लेकर आए तो आप हमें कमेंट बक्स में जरुर बताए दरती पर सारे डाइनसर प्रोजा थी बड़े ही आरा पक 20 क्रोर माइल दूर्फ मंगल और व्रोस्पती के पीच बने एक खुद्रग्राफ बेल्ट में घुम रहे एक बड़े एस्ट्रोइट से जाकर धक्का हुआ इस टक्राफ से उस बड़े एस्ट्रोइट की धिसा बोड़ल जाती है और वो खुद्रग्राफ बेल्ट से निकल कर चिदे फूर्थवी की और 25 मेल फ्रती घंटे की रफ्तार से बढ़ने लगता है जब एस्ट्रोइट फूर्थवी से 3,84 किलोमेटर की धूरी पर था तोब से ये साइद डाइनोसर का अंत ना होता यादी ये एस्ट्रोइट फूर्थवी के उपक्रा चंदर से टक्रा था लेकिन येसा नहीं हुआ क्योंकि नियादी को कुछ और ही मौझूर था इसलिए ये बड़ा एस्ट्रोइट चांद की बहुत नश्तिक से गुजरा गया चालिस किलोमेटर के ब्यास वाला टू ट्रिलियोन मेट्रिक टॉन का ये एस्ट्रोइट प्रतिक सेकेंड के साथ साथ धर्तिके और करी बढ़ता जा रहा था ये एस्ट्रोइट जो फूर्थवी के बाताबरन के संपर्क में आ गया तो इसकी रफ्तार एका एक सत्रा हचार किलोमेटर प्रति घंटा हो गई रुत्वी के भाई मडल में घुशते ही गर्शन की वजह से ये एक बयानक आग की गोले में बदल गया था ये इतनी रफ्तार से धर्तिके और बढ़ रहा था कि इस इसने सिर्फ चार मिर्ट में आटलांडिक वोसिन को पार कर लिया था इसकी चमक इतनी अधिक थी कि धर्ति पर ठकरने से पहले हजार जीव आग के इस गोले को देखकर पुरी तरह से अंधे हो चुके थे ये जी बुलका को देख नहीं पार रहे थे लेकिन वो उसकी भयान गर्मी को मेसुस कर पा रहे थे कोचिक सिर्ण में ये एस्ट्वेड माक्सिका की घाड़ी के पास जमिन से ठकराता है और एकी भयानक विस्पोड होता है ये विस्पोड इतनी सकती चली था ये आज की 10,000 हाइड्रोजन बौम के बराबर था और इसके ठकराते ही धर्ति के लाकों में टिक ट्रन धात्तु अंत्रिक्सियों में चला जाता है और जहां ठकराता है वहां 180 किलेमेटर चोड़ा और 20 किलेमेटर गेहरा काड़ा बन गया था विस्पड की कारण इस काड़े का सारा मेट्टाल और पौत्थर आस्मन में धूल के बड़े बादल में बदल 16 मिनिट 40 सेकंड बाद जमिन टकराव की बज़ा से धर्ती के अंदर चारो और 11 दस में तिप्रता की भुकम तरण उठने लगी इस बज़ा से समंदर के भी सलकाय लेहरों का निर्मान हुआ और इसकी थोड़ी ही देर बाद सुनामी की लेहरे धर्ती के चारो और बढ़ने भुकम्प्य तरण ने सभी सक्रियों ज्याला मक्यों को देखा दिया जिसकी करण जगा जगा डाइनसर का बिनास सुरू हो गया धर्ती के महा बिनास की फ्रक्रिया आरंग हो जगी थी इस बिनासक बिसपोड में रेडियस की मात्रा इतनी बढ़ गई कि इसके 800 किलोमेटर के लाइरों में आने बाले सभी चानबार चल कर पुरी तरह से राग हो जगी थे इस महा बिनास में उड़ने वाला डाइनसर इन जमनी खत्रों से तो बच निकला लेकिन ये तो महा फ्रक्रिया की बास सुरूवत मत्रा थी डिसपोड की बज़ा से जो लाकोटन मेटाल पत्तर और धूल जो अंतरिक्स्या में गया था वो ग्राविटर्शनल कूल के कारण चालिस मिनिट के बाद आग की गोला के रूप में पूरी धर्ति पर बरसने लगा साथ ही धूल की एक बहुत बड़ा तुपान 6,30 गंटा की रप्तर के फुद्वी की दूसरी तरफ मौत लेकर आ रहा था ये धूल के बादल कई किलेमिटर मोटे थे जिसकी बज़ा से सुर बिसपड की 90 मिनिट बाद धर्ति का तापमान 200 डिगरी तक बढ़ गया इसकी बज़ा से जो डाइनेसर बिसपड की इलाके से कोसो मिल दूर थे वो भी इस गर्म से बच नहीं पाए इस महाफ्रले से धर्ति के कुल आबादी 90% बड़ी तरह खतम हो गई थे और जो 10% जीव दर्ति पर बच गए थे उनमें से भी जिर्फ बोई जीव जिन्दा रहे जिनका वज़न 30 किलोग्राम से कम था इसकी कारण ये था कि लाखो संख्या के जीव मारे जा जुके थे और पेड़ बदों की सारी आबादी जलकर राख हो जुके थे जिसकी कारण ये जो बड़े निशलकाई जीव बच गए थे उन्हें भगपुर मात्ता में खाना पिना ना मिल चका लेकिन ये माफ्रेले किसी अन्य जीव के लिए फाइड़े मन होने वाला था और दोस्तों वो प्रजाती थे मामाल्स मामाल्स क्या थे कैसे बचने के लिए इस माफ्रेले से और डाइनसर की अंध की बाद मानव का जन कैसे हुआ ये जानेंगे एक नई वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे लागा कॉमेंट में जरूर बताना और ये चैनल को सब्सक्रीब करना ना भूलना चले दोस्तों आज के लिए बस इतना है टेक क्यार और बाइबाई